हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब लोग तो अभी आज के वीडियो की सिर्वात हो रही है 17 अगस्त की साम से तो यहां पे बहुत दिनों बाद में गौवा में सूरज निकला था और काफी अच्छा मतलब लग रहा था तो मैंने सुचा क्यों ना आप लोगों को भी दिखा दिय बारिश वगर मौसम दिखा दिन तो सूरज को भी क्यों ना दिखा दू तो उसके बाद में यहां पे मैं अभी लगा रही हूं अपनी नेल पैंट पहले लगाने से पहले उसको मां रिमूव कर रहे हूं तो यह रिमूव करने का किया का है मेरे पास में इसमें 99 आय थे तो मैं बस उसी समा कर रही थी रिमू और यहाँ पर अभी आया था यह आप लोगों को हाई कर रहा था और पता नहीं केमरों में देख्के अपनी सकल बना रहा था और बता रहा था कि मैंने आज यह वाली जिन्स और टीस्ट्रेट पहनी है तो आप बताना अभी कैसा लग रहा था तो इसके बाद में ये वाली नेल पेंट है ये भी मैं बिग बजार गी थी ना मैंने आपको दिखा है तो ये वो ही है तो वैस मैं इसको अपलाई कर रही थी और काफी अच्छा कलर है इसका बहुत अच्छा लगता है और मेरी बहुत सार ये नेल पेंट तो है बनी लगा लिए अपनी उसके बाद में इसके बाद में मैंने आप सब्सक्राइब। है मेरा और सेर कर लेती हूं वैसे तो कोई मेक अप खास लुक नहीं है लेकिन आज आप लोगों को पता ही है आज है मेरा बर्थडे तो बस उसी के लिए में थोड़ा सा रेडी हो रही थी तो पहले मैंने प्राइमर लगया था लेकमी का और उसके बाद में यहां पर मैं लेक करना चाहिए और यहां पर मैं हाथ से क्या क्योंकि थोड़ी से माझ जल्दी में थी लेकिन आप हाथ से भी कर सकते हो ब्यूटी ब्लेंडर राता उससे भी कर सकते हो तो फाइनली यह भी फाउंडेशन भी अप्लाई हो चुकी अच्छे से और भी मैंने कान में मैंने देख पहले भी लेकिन का था लेकिन अभी वह नहीं है तो उसके बाद में भारियती काजल की और काजल मेरा एलेन 18 का है और काफी अच्छा है 99 रूपीज में बहुत अच्छा है वैसे केमरे में इतना मतलब के लिए नहीं दिख रहा लेकिन अप्लाई करने भी बहुत अच्छा लगता है काजल तो बैस अभी काजल भी हो चुका है और अभी मैं आइसेडो पैलेट यूज करी में वेटन वाइड का है साइड तो बैस इसमें मैं सिर्फ मैंने एक कलर लिया सीमली और उसको मैं अपनी आइस पे अपने हाथों से अपलाई कर लूँगी मतलब थोड़ा सा अच्छा लगता है के ऊपर वैस मैंने प्रोपर कोई आइस सेड अपलाई नहीं किया लेकिन यह काफी अच्छा लगता है यह वाला सिमपल मुझे और आखे अच्छी दिखती ईससे तो बैस मैंने इसको अच्छे से अपने हाथसे ब्लेंड कर लिए और हाथ यह इस कुछ इसी देवां आइब्रू पेंसिल को प्लाय करो ना तो उसका मतलब जो सायनिंग आती है वो बहुत ही अच्छी आती इवह दो बाइन साभी आइस बैसेफ हो गए वसके बाद में मैं आइपरो पेंसिल से पने बनाए मेरे बनाए हुए नहीं थे और अगर आपके आईवरो बनाए हुए नहीं होते है तो आप आईवरो पैंसिल से सेट करोगे तो बहुत अच्छे लगते है तो उसके बाद में बार्या आए गई थी लिपस्तिक की तो यह लिप कलर भी मेरा लेटमी का यह 925 फाला और यह सेट म लगा लिया मैंने उसके बाद में आती है सिंदूर लगाने की मांग भरने की बारी तो बैस यह है फाइनली मेरा मेकप आज का मेकप लुक तो आप लोग बताना आपको कैसा लगा आप सब लोग तो अभी बस मैंने आप लोगों के साथ में अपना मेकप का थोड़ा सा मत्सभजों मा करती हूं टैचाम वह मने आप लोगों के साथ में और भूट सारे प्रोड़क्ट होते हैं जो मने नहीं नहीं अप्लाई किये तूकि अभी लेट हो रहा है और तारीक मत आज तारिक 17 अगस्त और आज मेरा बर्थडेग तो इसलिए मैं थोड़ी से रेडी हो गई हूँ अभी हम लोग जा रहे हैं भार वो बोले कि चलो बाद भूमाके लाता हूं और केक वगर आता हूं और अभी सामका टाइम हो रहा है यह भी थार्ण साड़े चाहं होने वालए है बस मैं रेडी हूं तो मैंने आज मैं वैसे को लोग रूटी नहीं है तो तो जो इसमें सिर्फ बस मेरा birthday vlog होगा, ठोड़ा से मैशने मेरा मेकप पगळा था, जो मैनने आप डुझेड़ी दिखा दिया कैसी लग रहा है और काफी अच्छी खुड़्ती है वैसे, तो आप लोग बताना आप लोगों को यह नौर्मल मेकप जाया है जो हम मतलब है कि तब दिनू कि अभी इस वक्ति ये कर रहे थी अपने हाथों से मेरी बर्थड़े की डेकोरेशन हम लोग भार से आ गये थे केक वगर है जो भी लेना था वो लेके और अभी है बलून फुला रहे थे तो ऐसे बाते कर रहे थे कि वह बलून फुलाने वाला होता ना वह अभी के पास आ रहे थी और अभी बार बार असे हाथ जोड़के इसको था कि हाथ जोड़के ऐसे केक को कट किया जाता तो बस इसको उसी की लगी हुई थी कि केक कट करना रो रहा था उसके लिए लेकिन जैसे तसे करके इसके लिए जल्दी कर रहे थे कि बही जल्दी से करके अभी रुक जाए इसको मतलब तसली नहीं थी बिलकुल भी तो बैस अभी इन्होंने ये सारे ये ही लगाएंगे डेकोरेशन ये करें थोड़ी बहुत मेरी हेल्फ बिलेंगे वो ये किया के लिए तो नहीं कर सकते ना कुछ भी तो बैस इन्होंने ये हपी बर्थडे वाला भी हुआ तो एक बार इनको मैं फिर से थैंकी बोल देती हूँ ये भी मेरा वीडियो देखते है वसे तो ये देखिए फाइनरी कितनी अच्छी डेकोरेशन किया मुझे बहुत अच्छी लगी सच में मन से और बहुत अच्छा लगा ये सब देखके अपने बर्थडे पर ये देखते हैं अब अच्छी लगी और मन इस में पता नहीं क्या वोलते क्या वोलते क्या वोलते है क्या वोलते हैं यह भी इनको दिलवाया था और मुझे काफी अच्छा लग रहा है अब आभी को केक कट करने की रखते है, अभी करेंगे, तो आभी रो रहा है इसको बस केक कट करने की है, इसको बोला कि मेरे को केक कट करने है, बमा का बढ़ते है, ये कुछ भी नहीं करने दे रहा है, तो चलिए मैं इसको रोखते हैं, जाओ आभी, ये से ये, ये रो रहा है अब भी अभी जो एगा अभी कुछ आलेका पिली हो दिए विर निए लाँ अभी गुटक करें अभी पिला यह पिलाट अजय इंप कियो करें अभी श्यूकर मैं जरो केकर कर देख और थेखे काड़ धो यू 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 nada एपी ड चैनी कlike कड़िए क्या ही अभी विर। भी पकड़ेंगे के खिला एंगे West ममा को के क्खिला हुो भी पकड़ो लो लाचिएviv стен язवी के खिला हुं जो ायांसे एभी हमयन 있고 भी ढ़िए मुच्च लेगा तो यह लिजिए आप लोग भी खालीजिए बढ़ते डिका केक मैं इसको फोड़ा सा सैट कर लेते हूं इस्टेंड को और आप लोग की मुझ मीठा केलीजिए मेरे बढ़ते पर बता हम आप लोगों को ऐसे केक नहीं किला सकती लेकिन ऐसे पूछ तो सकती हूं ना तो आज मे मेरा 25 जनब दिन थाल मेरे चोईस साल है वो चोईस साल है और साथी के पाद में हम लोगों हम लोगों है पर्थ देन इस इसलिए करना हिस्टें कि है अब इस्टेंड के लगा हूँ अभी लगा हूँ अभी क्या कर रहे हो और आभी को इसकी जल्दी पड़ी थी बस आप मैं इसको रखते हूं है ऐसे पूरा भिगेव देगा तो एक बार खिल से आप लोग मों मिठा कर लीजिए केक खाली जीए तो चलिए अभी देखते हैं और क्या सर्प्राइज रखा इनोंने और थोड़ा समय केक को भी मखिला बर्थ देखा देखे आऊंगी बुलाय तो नहीं है किसी को गर पे लेकिन मैंने सेसे ही कर रहे है थो अविलोगी सलिप्रेट कर लेंगी इतना बड़ा कुछ है नहीं अवे क्या कर रहे हो ? है कॉछ कुछ इलगी हो क्या की गर का दाल सभिया तो मैं इसको थो को बना देखdiesी किन है मैदैक अभी हमारा डिनर हो रहा है बार्त पीजा अगरा खाना मैंने थोड़ा कम कर दिया है तो बस इसी से हो जाएगा दोनों का आज की से सल बर्थ दिनर को थिनैर में नहीं पीजा मगई现ा जो मेरा फेडरेट था और है भी हझे और कोल्रिंग पी बीजा हुआ । यह यह को भी हघरा फ्र जाल जोना है नहीं है कितना 12 साल में एक बार वैसे भी इवर्सिट करते रहते हैं तो यह सब को पीजा बगरा लेकिन आज के दिने मतलब है इतना हमारी इस पैसल होगे जाता है तो कि पहले के टाइम में केक वगर है कहा मतलब सादी से पहले मारे कभी अपने बठते पर केक मतलब कट नहीं किया एक को मेरा में बदा है तो बहुत ज़्यार अप्ल समास तो चलिए आप लोग भी फीजा भी खाली की ए और हमारी मेरी खुछी में सामील हो जाए ये पीजा खाली कि आप लोग भी और अभी को तो कॉर्ण रहें की पढ़िए पीजा खाना नहीं ये खाना आपको नहीं झाल झाल तो अभी खाना पीना सारा काम हो चुका है और अभी उस कमरे में टीवी देख रहा है और मन इसको लगाया हुआ आद मैं इसको नहीं निकालने वाजे मुझे कापी अच्छा लग रहा है यह ऐसे तो अभी बारी आती है कर दो कि उन्होंने क्या कि दिया यह फ्रुग म करता इक बात ओगी तो छलेए फैनल्ली मां आजा आप लोग़ों को दिखा दरती touchdown तो इन्होंने मुझे गिफ्ट में दिया है यह वाच फिटनेस वोच है नोइस की है और फिलिपकार्ट से इन्होंने मंगवाई थी फिटनेस स्मार्ट वोच और इसको मैं आप दोको बैक अमरे से इसका थोड़ा सा वीडियो है मेरे पास भी पहले का रिकॉर्ट क्या आप मै तो यह नोइस की कलर फिट प्रो टू फिटनेस स्मार्ट वोच है और इसकी प्राइज से तीन हजार के सम्थिंग है और आप लोग क्लिपकार्ट पे चेक कर सकते हैं अगर आप लोग लेना चाहो तो और इसमें काफी फिचर्स दिये हुए है यह मल्टी स्पोर्ट मोड इस इसका महां से कंट्रोल होता है तो अभी आप लोगों ने मौट तो देखी रही है तो चलिए भी इसको मैं आप लोगों के सामने भी खोल के देख लेते हूं कैसी है तो इसकी पैक्किंग है इसकी फोल लेके फटा पटा पटा तो यह ऐसी कुछ आई है और इसको सेट करके तो यह भी सेट करेंगे उसके बाद में देखी मैं एक हाथ में में रोज घड़ी पैन के रफूनी क्योंकि अभी थोड़ा समय मैंने योगामेट तो बहुत पहले से मनगवा के रखा है तो मुझे साब मतल सारी चीजों का पता चल जाएगा कितनी मैंने कैलोली बैन की, कित है कि दृख ल करना हैं गड़ी और गड़े मुझे काफी मतले पेले से सोगता में म मिरी लिए घड़ी मंगवाती, है एन्हों ने इसे न में इधर एक्षर लागा दे पॉटो फोटो की लगा लेते हैं और इसका कंट्रोल है वो एप से मुबाइल की एप से होता है तो अगर आप मैसे कोई अच्छी गड़ी देखना चाहता है स्पोर्ट्स की फिटनस के लिए तो नोईस की गड़ी है काफी अच्छी है आप ले सकते हो तो यह देखिया फाइनली बिल्कुल तर्थिस्प्रीन वाली है तो काफी अच्छी लगी इप के लिए भी तो चलिए गाईज आज का छोटा सा मेरा बर्थडे का व्लोग था जो माने सवचा मां आप लोगों के साथ में शेयर करती हूं तो आप लोग प्लीज लाइक के रूप करना अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी व्लोग पसंद आया हो तो चलिए अभी हम लोग इस वीडि इतर आके करेंगे अभी अभी जरू दुकरें ऊप्लींड़ा सा भी जरू आप लोगें जरू अधर गी खुलिए गाईज बाएज बाएज नव थो तो उत्लिए बाएज बाए लोग ओए